प्यारे बच्चों, आज हम शुरू कर रहे हैं कक्षा 5 हिंदी का पाठ-10, एक दिन की बादशाहत। बच्चों, आज हम इसके प्रश्न-उत्तर करेंगे। कहानी की बात। प्रश्न 1, अन्ना ने क्या सोचकर आरिफ की बात मान ली? उत्तर, अन्ना ने यह सोचकर आरिफ की बात मान ली कि रोज सभी इन बच्चों पर हुक्म चलाते हैं, क्यों ना एक दिन के लिए ये हक इन्हें भी दे दिया जाए। प्रश्न 2, वह एक दिन बहुत अनोखा था जब बच्चों को बड़ों के अधिकार मिल गए थे। वह दिन बीत जाने के बाद उन्होंने क्या सोचा होगा? आरिफ ने, अम्मा ने, दादी ने। आरिफ ने सोचा होगा कि यह दिन कितना आनंददायक था, काश ऐसा दिन रोज आए। अम्मा ने सोचा होगा कि बच्चों को थोड़ी बहुत आज़ादी जरूर देनी चाहिए और इनकी भावनाओं को समझना चाहिए। दादी जी ने सोचा होगा कि हम प्रतिदिन इन बच्चों को कितना कष्ट देते हैं। तुम्हारी बात। प्रश्न 1, अगर तुम्हें घर के एक दिन के लिए सारे अधिकार दे दिए जाएं तो तुम क्या-क्या करोगी? उत्तर, अगर हमें एक दिन के लिए सारे अधिकार दे दिए जाएं तो हम अपने मन की सारी बातें पूरी करेंगे, बड़ों पर रौब जमाएंगे और यह कोशिश रहेगी कि घर पर कोई गलत काम न हो। प्रश्न 2, कहानी में ऐसे कई काम बताए गए हैं जो बड़े लोग आरिफ और सलीम से करने के लिए कहते थे। तुम्हारे विचार से उनमें से कौन-कौन से काम उन्हें बिना शिकायत किए कर लेने चाहिए थे और कौन-कौन से कामों के लिए मना कर देना चाहिए था? उत्तर, आरिफ और सलीम को रात में जल्दी सोना है, सुबह जल्दी उठना, धीमी आवाज में गाना, बाहर नहीं जाना, शोर ना करना, खुद नहा लेना, कम घूमना फिरना आदि काम बिना शिकायत किए कर लेने चाहिए थे। वहीं उन्हें सदा नाश्ता करके बेकार खाना खाने, बेकार कपड़े पहनने जैसे कामों के लिए मना कर देना चाहिए था। तरकीब।
दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने की तरकीबें सोचा करते थे। प्रश्न एक, तुम्हारे विचार से वे कौन-कौन सी तरकीब सोचते होंगे? उत्तर, वे दोनों सोचते होंगे कि काश हमारे पास एक जादू की छड़ी आ जाती, इससे वे सबके मुंह में ताला लगा देते, इस तरह उनको कोई कुछ नहीं कहता। हो सकता है वे सोचते, काश सबको अपना गुलाम बना लेते और स्वयं मजे में रहते। या फिर वे सोचते होंगे, काश वे किसी तरह सबसे बड़े हो जाते और बड़ों पर हुक्म चलाते। प्रश्न दो, कौन सी तरकीब से उनकी इच्छा पूरी हो गई थी? उत्तर, उन्होंने बड़ों के सभी अधिकार मांग लिए थे और बड़ों को छोटों की तरह रहने के लिए कहा था, जिससे उनकी इच्छा पूरी हो गई थी। प्रश्न तीन, क्या तुम उन दोनों को इस तरकीब से भी अच्छी तरकीब सुझा सकती हो? उत्तर, मैं अपने परिवार के सामने अपनी समस्या रखती और उन्हें बताती कि उनके व्यवहार से हमें बड़ी परेशानी होती है। अधिकारों की बात। आज तो उसके सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। प्रश्न एक, अम्मी के अधिकार किसने छीन लिए थे? उत्तर, अम्मी के अधिकार आरिफ और सलीम ने छीन लिए थे। प्रश्न दो, क्या उन्हें अम्मी के अधिकार छीनने चाहिए थे? उत्तर, आरिफ और सलीम को अम्मी के अधिकार नहीं छीनने चाहिए थे। उन्हें चाहिए था कि अब्बा और अम्मी के साथ बैठकर अपनी बात कहते और समस्या को सुलझाने का प्रयत्न करते। प्रश्न तीन, उन्होंने अम्मी के कौन-कौन से अधिकार छीने होंगे? उत्तर, उन्होंने अम्मी से डांटने, सुबह जल्दी उठने, अपनी पसंद का खाना बनवाने जैसे अधिकार छीने होंगे। बादशाहत। प्रश्न एक, बादशाहत क्या होती है? चर्चा करो। उत्तर, यह शब्द बादशाह शब्द से बना है। पुराने समय में बादशाह, जिसे राजा भी कहते हैं, उनका हुक्म सबके लिए महत्वपूर्ण होता था। वह संपूर्ण प्रजा पर राज करता था। सब उससे डरते और उसका हुक्म मानते थे। बादशाह के इसी अधिकार को बादशाहत कहते हैं।
प्रश्न दो, तुम्हारे विचार से इस कहानी का नाम एक दिन की बादशाहत क्यों रखा गया है? तुम भी अपने मन में सोचकर कहानी को कोई शीर्षक दो। उत्तर, हमारे विचार से इस कहानी का नाम एक दिन की बादशाहत इसलिए रखा गया क्योंकि आरिफ और सलीम को सब बड़ों पर हुक्म चलाने का अधिकार मिला था, जिसके कारण उन्होंने सारे बड़ों को उनकी गलतियों का एहसास दिलाया। अतः इसका नाम एक दिन की बादशाहत पड़ा। इस कहानी के लिए अन्य शीर्षक भी हो सकते हैं, जैसे बड़ों को सबक। प्रश्न तीन, कहानी में उस दिन बच्चों को सारे बड़ों वाले काम करने पड़े थे। ऐसे में कौन एक दिन का असली बादशाह बन गया था? उत्तर, कहानी में उस दिन बच्चों को सारे बड़ों वाले काम करने पड़े थे। ऐसे में बच्चे एक दिन के लिए असली बादशाह बन गए थे, क्योंकि उस दिन उन्हें सभी अधिकार प्राप्त थे। तरमाल। रोज की तरह आज वह तरमाल अपने लिए रख सकती थी। प्रश्न एक, कहानी में किन किन चीजों को तरमाल कहा गया है? उत्तर, कहानी में अंडे और मक्खन जैसी चीजों को तरमाल कहा गया है। प्रश्न दो, इन चीजों के अलावा और किन किन चीजों को तरमाल कहा जा सकता है? उत्तर, इन चीजों के अलावा हलवा पूरी, खीर, मिठाइयाँ, पकवान आदि चीजों को तरमाल कहा जा सकता है। प्रश्न तीन, कुछ ऐसी चीजों के नाम भी बताओ जो तुम्हें तरमाल नहीं लगती। उत्तर, चावल, दाल, कुछ सब्जियां, दलिया, दूध रोटी हमें तरमाल नहीं लगती। प्रश्न चार, इन चीजों को तुम क्या नाम देना चाहोगी? सुझाव। उत्तर, इन चीजों को हम खाद्य पदार्थ नाम देना चाहेंगे। मनपसंद कपड़े। बिल्कुल यही तरह तो हम आरिफ और सलीम से उनकी मनपसंद कमीज उतरवा कर निहायत बेकार कपड़े पहनने का हुक्म लगाया करती हैं।
प्रश्न एक, तुम्हें भी अपना कोई खास कपड़ा सबसे अच्छा लगता होगा? उस कपड़े के बारे में बताओ, वह तुम्हें सबसे अच्छा क्यों लगता है? उत्तर, मुझे अपनी एक रेशमी पैंट और कमीज बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि इसका रंग और चमक बहुत ही अच्छा है। साथ ही इसका कपड़ा भी बहुत मुलायम और आरामदायक है। प्रश्न दो, कौन-कौन सी चीज़ें तुम्हें बिल्कुल बेकार लगती हैं? पहनने की चीज़ें। उत्तर, पुराने ढीले रंग उतरे और फटे कपड़े अच्छे नहीं लगते। खाने पीने की चीज़ें। उत्तर, अधिक मीठी, मिर्ची वाली या खट्टी चीज़ें पसंद नहीं हैं। ग, करने के काम। उत्तर, घर के काम, अधिक पढ़ना, कपड़े साफ करना, जूते पॉलिश करना आदि। खेल। उत्तर, कबड्डी और पतंगबाजी। हल्का, भारी। क, इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी? यहाँ पर भारी साड़ी से क्या मतलब है? साड़ी का वजन ज्यादा था, साड़ी पर बड़े-बड़े नमूने बने हुए थे, साड़ी पर बेल बूटों की कढ़ाई थी। उत्तर, साड़ी पर बेल बूटों की कढ़ाई थी, इसलिए उसे भारी साड़ी कहा गया है। इनके कारण भी साड़ी का वजन भारी हो जाता है। भारी साड़ी, भारी अटैची, भारी काम, भारी बारिश। ऊपर भारी विशेषण का चार अलग-अलग संज्ञाओं के साथ इस्तेमाल किया गया है। इन चारों में भारी का अर्थ एक सा नहीं है। इनमें क्या अंतर है? उत्तर, भारी साड़ी से अर्थ है साड़ी पर बेल बूटों की कढ़ाई होने पर यह भारी लगने लगती है। ऐसी साड़ी महँगी भी होती है, अतः यहाँ भारी का अर्थ महँगी और अत्यधिक कढ़ाईदार होने से है। भारी अटैची। अटैची में वजनदार सामान है जिससे वह भारी हो गई है, अतः यहाँ भारी का अर्थ है वजनदार। भारी काम। कोई काम जब बहुत बड़ा, मुश्किल और पेचीदा होता है तब उसके पहले भारी विशेषण का प्रयोग किया जाता है। अतः यहाँ भारी का अर्थ काम के बड़े मुश्किल और पेचीदा होने से है। भारी बारिश। वर्षा जब बहुत अधिक होती है तो उसके पहले प्रायः हम भारी विशेषण लगाते हैं, अतः यहाँ भारी का अर्थ अधिक से है।
भारी की तरह हल्का भी अलग-अलग अर्थों में इस्तेमाल करो। हल्का बदन या शरीर। आज मैंने कम खाया है जिसके कारण बदन हल्का महसूस हो रहा है। हल्की बात, मेरे सामने इतनी हल्की बात मत करो। हल्का काम, जो काम तुम कर रहे हो वह बहुत हल्का है और कोई भी उसे कर लेगा। हल्का खाना, मेरी दादी हमेशा हल्का खाना खाती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे नए वीडियो से अपडेट होने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें और हाँ, वीडियो को शेयर करना न भूलें।